हालोन वेल्कम फ्रेंज देख रहे हैं आप नेक्ष्ट नाइन न्यूज स्वागत है आप सभी का हमारे शानल में एक बार फरसे आज हम आपके बीच बात करने वाले हैं बॉलिवूर की किसी हसीन अदाकारा नहीं बलकि बात करने वाले हैं सुरू से जादू चलाने वाली अपनी आवार्च से लोगों का मन मोहने वाली और भजन किर्तर में सबसे जादा महारत हासल करने वाली अनुराधा पॉडवाल के बारे में मिदे साल दुखों का पहार अनुराधा की जिंदगी में दुबारा तूट रहा था दुबारा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सब जानते हैं कि लगभग पचीस साल पहले की बात है गम से उभर नहीं पाई थी अनुराधा पती को खोने के बाद गुलशन कुमार के साथ जो हाथसा हुँ से अनुराधा पूरी तरह से टूट गए थी क्योंकि अनुराधा के बहुत करीब रहे थे गुलशन कुमार इनके साथ वह इंसरेन werd ने अनुराधा की जिंदगी भी बतली बॉलिवर इंडिस्ट्री में बहुत ज़्यादा गाईकी नहीं लेकिन भजन की दुनिया में उन्होंने एक से बढ़कर एक गाईकी पेश की जिसकी कारण वो आज भी हमारे दिल में रास करती है और उनकी आवाज का तुलना करना अस्संभव है इसी भी गाईका के साथ ऐसे में अनुराधा पॉडवाल जिनकी आवाज सुनते ही मन बिल्कुल निश्यल पावन हो जाता है वो अनुराधा पॉडवाल आज किस हाल में है 35 वर्षिये अदित्ते का 36 साल होने वाला था और जन दिन से ठीक पहले हमेशा हमेशा के लिए अब वो अपनी मां का साथ उनके बुड़ापे का लाटी बनने के बजाए हमेशा के लिए छोड़ गए जिससे अनुराधा इस कदर टूटी कि अब भी वो इस गम से पूरी तरह से उभर नहीं पाई है अनुराधा आपको कुछ इवन्ट में दिखी भी होंगी लेकिन अनुराधा अपने दिल का हाल नहीं बया कर पाती है आईए उनके स्तिती के बारे में जानते हैं कैसे उनके जंदगी कट रही है देखे रिपोर्ट यकीन करना इस बाद पर आपके लिए भी कठिन हो सकता है लेकिन सच है ये बात कि आप सब की फेवरेट और आप सब की पसंतीदा सिंगर अनुराधा पॉडवाल आज बहुत कम ही गीत गाती है फिर भी वो किसी और का सहारा नहीं लेती है जिनकी जिन्दगी में एक के बाद एक ट्रेजडी आए पती को खोने के बाद जिस अनुराधा पॉडवाल की जिन्दगी में उनके एक बेटे और बेटी यानि कि अधित्य पॉडवाल और कविता पॉडवाल वहीं थे उनकी जीवन जीने की उम्मीदे उनमें से इकलोते चिराग को हो देना इतनी बड़ी तकलीप दे थी फिर भी अनुराधा पॉडवाल ने अपने एक आंसु दुनिया वालों को नहीं दिखाया अनुराधा पॉडवाल फिर भी खुद को संभालती रही अनुराधा ने अपने आपको कमजोर पढ़ने पर भी लोगों के स्तामने कमजोर दिखाया नहीं लोगों के बीच दर्द बाटने के लिए लोगों के आगे गिरगणाना शुरू नहीं किया अनुराधा ने नेकी करके लोगों को इंस्पायर किया ऐसे में आज हम आपको हमारे इस रिपोर्ट में बताने वाले हैं अनुराधा पॉडवाल की ही बारे में ये कुछ बात है जो जरूर आप भी सुनना चाहेंगे चलिए हम आपको बता दे कि अनुराधा पॉडवाल जिनके बेटे अधित्य का 36 की उमर में 22 साल सितंबर के महीने में 13 सितंबर की आसपास की तारीख को हॉस्पिटल में जिन्दगी की आखरी दिन गुजरे थे आदित्य पॉडवाल का जब निधन किड्नी फेलियर की वजह से हुआ किड्नी एलिमिन की वजह से तो फिर अनुराधा हॉस्पिटल में जो अपने बेटे के लिए दिन रात दुआ कर रही थी कि कैसे भी उनका बेटा ठीक हो जाए उन्होंने जब सारी उम्मीद ही खो दी आदित्य पॉडवाल के निधन के बाद अनुराधा इतनी अकेली पड़ गई इतनी अकेली कि उन्होंने अपने बेटे को खोने के बाद महीनों खुद को घर में बन रखा था जी हाँ जानते ही हैं आप 70-80 से लेकर 90 के दशक में हिंदी सिनेमा में गाईकी से पहचान बनाने के बाद जस अनुराधा पॉडवाल ने भजन के गीत के जरिये लोगों को अपना बनाया टी सीरीज की ओनर गुलशन कुमार के साथ उनकी संगीत एक से बढ़कर थी और अनुराधा ने अपने गाईकी से पूरे देश का दिल जीता और हिंदू लोगों के बीच उनके गाने काफी प्रसद भी रहे ऐसे में अपने बेटे के निदन के बाद किदनी फेलियर से सफर करने वाले अपने बेटे को खो देने के बाद अनुराधा ऐसे टूटी थी कि लोगों ने सोचा भी नहीं था कि वो फिर से उभर पाएंगी बेटे ने आखरी तस्वीर अपने मां पेता और खुद के साथ अपनी बेहन की शियर की थी चार अगस्त की तारीकों बेमारी के दोरान जब काफी जादा आदित्य पॉडवाल टूटे हुए थे म्यूजिक कंपोजर, अरेंजर और प्रोडीसर आदित्य पॉडवाल जो है किड़नी जैसे प्राब्लम से महीनों से जुच रहे थे वो और इस सपर करते वे उन्होंने काफी समय तक कोशिश की थी कि अरिवार वालों को बता दिया गया है कि किड़नी प्राब्लम से उनकी हल बहुत बुरे होते जा रहे हैं ऐसे में कई लोगों ने तकलीव जाहिर की अदित्य पॉडवाल के निधन के बाद अदित्य और उनकी मा की तस्वीर शेयर करते वे अदनान सामी ने लिखा था कि व वो सेविंग सी हैं जिसके जरीए अनुराधा अपनी जिन्दगी का बुरहापा गुजार रही हैं 66 साल की उमर में अनुराधा पॉडवाल जो हैं जो बहुत जादा तूटी हुई हैं उनके साथ इस वक्त उनके परिवार वाले हैं उनकी वो सभी लोग हैं जो उनके दिल क बहुत करीब रहे हैं उनकी बेटी कवीता है जो भजन गाती है स्टेज शोज करती हैं परफॉर्म करती है वही अपनी मा का खयाल रख रही है अनुराधा के लिए पहले उनके बेटे भी थे जो खर खच भी चलाते थे उनका खयाल भी रखते थे और अपनी गाई की से अप को अपना बनाते थे लेकिन बेटे की जाने के बाद अनुराधा कुछ इविन्स फंक्शन्स में नजर आती है और वहां काम करती है इस उमर में भी गाई की नहीं छोड़ पाई है अनुराधा क्योंकि जरूरत है जिसकी वजह से उन्हें गाई की बरकरार रखनी पड़ती है ठापे कि इस उमर में भी गाना गाती है अनुराधा पॉडवाल गीत वो गाने के लिए किसी आलबम सौंग्स को नहीं करती बलकि उन्होंने रियल लाइफ लाइफ शोज करना शुरू कर दिया जिस अनुराधा पॉडवाल ने अपने बच्चों को गाई की की तरफ ही बढ अनुराधा ने अपने पती को खो दिया था उसके बाद अनुराधा पॉडवाल जो है बहुत जादा के लिए पड़ गई ये वो घर है जहां अनुराधा अपनी बेटी के साथ अपनी मा के साथ रहती है और इस घर में अनुराधा पॉडवाल बीते कई सालों से रह रही है ये तो आप जानते ही हैं पती गुजर जाने के बाद अनुराधा पौडवाल के बेटी का निधन उनको पूरी तरह से तोड़ गया है अनुराधा की खुबसूरत आवाज की जगा कोई नहीं ले पाया है कहा जाता है लता मंगेशकर के बाद अनुराधा की ही आवास थी जो बॉलिवुड में सबसे बहतरीन मानी गई अब आपको बता दे कि अपने दुनिया अपने बच्चों के साथ बसाने वाली अनुराधा को अपनी बेटी को खो देने के बाद बहुत तकलीफ में देखा गया है अदित्य भी पेशे से गायक थे कई भजनों को भी उन्होंने गाया फल्मों में भी उनकर जादू चला ऐसे में उन्हें खोकर अनुराधा पेशे से भी कमजोर पड़ गई है जानकर आपको भी रोना आएगा SD बर्मन की एसिस्टेंट रह चुके अरुन बॉडवाल की पतनी बनने के बाद अनुराधा अपने पती का हमेशा सपोर्ट करती थी म्यूजिक इलिस्ट्री से उनका अच्छा खासा नातार रहा है अनुराधा पहले पती की मदद करते थी पती के जाने के बाद वो बहुत अकेली पड़ गई थी बॉलिवूड में वो गाना छोड़ चुकी थे क्योंकि अनुराधा के परिवार वाले उन्हें बॉलिवूड में गाने के लिए पहले खुशी से राजी से उन्हें इजासत नहीं देते थे ये सब जानते हैं कि अनुराधा पुड़ापे में भी कई तरह के गीत बजाती है और अपनी बेटी के साथ ही मिलकर भजन किर्दन करती है 79 में 17 साल की उमर में अनुराधा ने अरुन से शादी कर ली थी अरुन उन से उमर में 10 साल बड़े थे फिर भी प्यार में पड़ी अनुराधा ने ये फैसला ले लिया था जिसके बाद वो हमेशा साथ रही लेकिन ये भी कहा जाता है कि अनुराधा पॉड़वाल जो है कभी जब अकेली पड़ी तब उन्हें बॉलिवर्ड में हर किसी का नहीं से गुल्षन का ही साथ मिला था गुल्षन के जाने के बाद अनुराधा और भी अकेली पड़ गई थी करियर के शिखर पर जब थी तभी उन्होंने अपनी सिंगिंग के करियर को अलविदा कह दिया था दोस्तो वक्त हो गया है अब आप से यहीं पर इजास्त लेने का अनुराधा पॉडवाल की जिंदगी की कहानी हमने आपको बताई और इस वक्त उनके बुढ़ापे की लाठी बनी हुई है उनकी प्यारी बेटी कविता इश्वर से काम ना करेंगी कि कविता का साथ उनके रहें और जीवन जीनी की जो उमीद अनुराधा अपने बेटी के चले जाने के बाद खो चुकी थी उसे किसी भी तरह से तूटने ना दे उनकी बेटी कविता फलाल वक्त हो गया है यहीं पर आप से विदा लेने का तो देखते रहें इंडस्ट्री की हर खबर हमारी शैनल नेक्स्ट नाई न्यूस के साथ और एक भी अबडेट मिस ना करने के लिए चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब नमस्कार